Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और आज हम देखेंगे कि SEBI Grade A का जो एग्ज़ाम है उसका जो सिलेबस है आपको पता है वो थोड़ा सा कॉमर्स जो फील्ड है उसको थोड़ा सा फेवरेबल है। तो यहाँ पर दो स्ट्रेटजी या दो अप्रोचेस हो सकते हैं इसको देखने के लिए। कॉमर्स स्टूडेंट को, को किस तरीके से प्रिपरेशन करना चाहिए और नॉन कॉमर्स स्टूडेंट को किस तरीके से करना चाहिए। और ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये अभी एग्जिस्टिंग जो पैटर्न है 2022 का जो नोटिफिकेशन आया था उसके हिसाब से मैं बना रहा हूँ। तो अभी कुछ मार्केट में रूमर्स है कोई सिलेबस चेंज होगा वो होगा, लेकिन उस पर क्या है जब तक हमें ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती नहीं उस पर बात करने का कोई मतलब नहीं। अदरवाइज़ अननेसेसरी मैं देख रहा हूँ स्टूडेंट दो चार दिन से टाइम पास कर रहे हैं, तो हमें वो बिल्कुल नहीं करना है। और जैसे ही हमें पता चलेगा अगर कुछ ऐसा होता है तो हम उसको अडॉप्ट कर लेंगे। देखो यही तो मैनेजमेंट होता है, यही तो हमें जाके ऑर्गेनाइजेशन में करना है कि कल कुछ चेंज होता है तो हम उसके लिए रेडी रहना चाहिए। Why we will waste our time in thinking about some hypothecations, ऐसे हो सकता है वैसे हो सकता है, तो इसमें हम वो डिस्कस नहीं करेंगे। अभी एग्जिस्टिंग जो पैटर्न है उसके हिसाब से मैं आपको ये बताने वाला हूँ। और ये बनाने का दूसरा ये भी रीज़न है कि लास्ट, अ, एक महीने में मैंने कम से कम 50 सीए से बात किया है जिन्होंने हमारा कोर्स ज्वाइन किया है, उनको क्या दिक्कत आ रही है। एम कॉम के स्टूडेंट कम से कम 100 स्टूडेंट से बात किया, उनको क्या दिक्कत आ रही है। इंजीनियर तो कम से कम 200-300 से बात किया होगा, उनको क्या दिक्कत आ रही है। तो इसको किस तरीके से अप्रोच करना है वो हम यहाँ पर देखेंगे। तो ये है हमारा SEBI का एग्जिस्टिंग पैटर्न, जहाँ पर कॉमर्स यानी कि M com, C A, C S, I C W या सी एम ए और सी एफ ए, इनको हम करेंगे कहेंगे कॉमर्स। जैसे सी एफ ए तो कोई भी कर सकता है, लेकिन उसको हम कॉमर्स स्टूडेंट के कैटेगरी में पकड़ेंगे। नॉन कॉमर्स में आते हैं B B tech, L L B, M A, M S C और एम बी ए। ठीक है, एम बी ए दोनों जगह पे आ सकते हैं अगर किसी ने फाइनेंस पढ़ा है तो। तो यहाँ पर जो कॉमर्स स्टूडेंट है उनको प्रॉब्लम यहाँ पर आ रहा है। मैंने देखा है कि अच्छे सीए है उनको क्वांट में प्रॉब्लम आ रहा है, रीजनिंग में आ रहा है, इंग्लिश ठीक ठाक है, जीए में प्रॉब्लम आ रहा है। तो कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पर 30% मार्क निकालने के लिए भी उनको थोड़ी दिक्कत आ रही है। तो हमें यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आप क्या कीजिए, एस बी आई पी ओ, ठीक है, एस बी आई पी ओ के प्रीलिम्स के 10 पेपर सॉल्व कीजिए प्रीवियस ईयर के, आपको हमारे ixamBee के वेबसाइट पे मिल जाएंगे। मॉक मिलते तो मॉक सॉल्व कीजिए।
और यहाँ पर क्या है ना, आप थोड़ा सा हम बोलते दिमाग को फ्री कीजिए एंड यहाँ पर प्रैक्टिस कीजिए आपको जितना आता है। अदरवाइज़ ना मैंने देखा है अच्छे स्टूडेंट यहाँ पर कट ऑफ नहीं क्लियर कर पा रहे हैं। और जो कॉमर्स स्टूडेंट है, एम कॉम है, सी ए है, वो अगर नेक्स्ट लेवल पे जाते हैं तो उनको काफ़ी एडवांटेज मिल सकता है, क्योंकि ये जो सारे सब्जेक्ट है कॉमर्स, अकाउंटेंसी आपने कॉलेज में पढ़े हैं, ठीक है, इसलिए इस पे फोकस आपको डेफिनेटली करना है। तो अभी जो सेकंड पेपर है इसमें अगर आप देखेंगे तो देखो ये है commerce, accountancy, management, finance, costing, companies act and economics. तो इसमें से ये कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी है, ये कोर कॉमर्स का है, ठीक है, यानी कि जिन्होंने eleventh standard, twelfth standard, B com first year, second year, third year, M com first year, second year या C A, I C W, C S में पढ़ा है, उनको ये अच्छा जाता है। मतलब अच्छा मतलब मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि उनको हंड्रेड परसेंट आता है, लेकिन एट्टी नाइन्टी परसेंट तक उनको यहाँ पर आ सकता है। और जो नॉन कॉमर्स है उनको यहाँ पर सेवेंटी परसेंट के ऊपर मार्क्स लाना डिफ़िकल्ट है। तो हमें क्या करना है, सारा टाइम मैं देख रहा हूँ बच्चे इसी पे डाल रहे हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। आपके पास मैनेजमेंट ईजी है, फाइनेंस ईजी है, कॉस्टिंग भी ईजी है। कॉस्टिंग को आप ऐसा मत कंसिडर कीजिए कि ये प्योर कॉमर्स का है, इसका कुछ पार्ट मैंने इंजीनियरिंग में भी पढ़ा था। कंपनीज एक्ट एक देखो एक एक्ट है, तो इसको अगर आप एक्ट के तरफ पढ़ेंगे तो उसको ये मत देखो कि ये कॉमर्स का पार्ट है। एंड इकोनॉमिक जो है वो दोनों को डिफ़िकल्ट जा सकता है, क्योंकि हमने, अ, मतलब नॉन कॉमर्स वालों ने और कॉमर्स वालों ने सिंपल इकोनॉमिक्स पढ़ा है। इसका जो इकोनॉमिक्स है वो कोर इकोनॉमिक्स है, तो ये दोनों के लिए डिफरेंट या डिफ़िकल्ट हो सकता है, ठीक है। तो अगर आप कॉमर्स वाले हो तो आपको यहाँ पर बिल्कुल निगलेक्ट नहीं करना है, यहाँ पर कट ऑफ रह सकता है। और जो इंजीनियर है या नॉन कॉमर्स है, देखो आर्ट्स के स्टूडेंट का तो ऐसा है कि दोनों में उनको काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन मैंने देखे हैं आर्ट्स के चार पांच लोग देखे हैं कि एम ए इकोनॉमिक्स बैकग्राउंड है, M A political science background है, एम ए आई थिंक एक साइकोलॉजी बैकग्राउंड का था, उनका सिलेक्शन भी हुआ है। तो आपको मतलब हमारा खुद का अंडरस्टैंडिंग करना है, स्ट्रेंथ क्या है, वीकनेस क्या है, स्वॉट एनालिसिस करना है, SWOT S W O T, strength, weakness, opportunities, threat, उस हिसाब से हमको ये करना है। और अभी आप प्लीज़ यहाँ पे ना वो रूमर्स वाले क्वेश्चन यहाँ पर मत पूछिए, जैसे ही आ जाएगा मैं इमीडिएटली विद इन वन आवर आपको नया कुछ आता है तो वो पूरा एक्सप्लेन कर दूंगा, हम उसके लाइव क्लासेस करेंगे, आपको डरने की बात नहीं है। और ये आपको पता है फेज़ टू का पैटर्न है, ठीक है। इंग्लिश में तो बैकग्राउंड का इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है, अगर किसी का ह्यूमैनिटीज़ बैकग्राउंड है तो उसमें थोड़ा सा फ़ायदा हो सकता है, अदरवाइज़ ये जो रेड में दिया है ये थोड़ा सा, अ, कॉमर्स वाले को थोड़ा फेवरेबल होगा, और ये जो ब्लू वाला है वो आ, मतलब कॉमर्स वाले को भी ठीक जा सकता है और बाकी है वो भी उसको कवर कर सकते हैं, इतना प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जो नॉन कॉमर्स के हैं उनको कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी में ज़्यादा एफर्ट्स नहीं डालना है। आप इतना एफर्ट्स डालिए कि उसमें सिक्सटी सेवेंटी परसेंट मार्क्स मिल जाए और आप बाकी एरिया में थोड़ा सा उसमें अच्छा करने का ट्राई कीजिए, ठीक है। तो ये एक थोड़ा सा एडवाइस है जो कॉमर्स स्टूडेंट है और जो नॉन कॉमर्स है। देखो कॉमर्स वाले अगर फेज़ टू में पहुंचते हैं तो उनको यहाँ पर काफ़ी एडवांटेज मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर 66% वेटेज है और इसको वेटेज, इसका वेटेज सिर्फ 33% है, 33.33, 66.66, ठीक है। तो इस तरीके से जो सीए है वो अगर प्रीलिम पास करेंगे तो उनका सिलेक्शन का चांसेस बढ़ जाएगा, क्योंकि वो यहाँ पर ज़्यादा मार्क्स ला सकते हैं, क्योंकि ये सारे सब्जेक्ट उन्होंने उनके ग्रेजुएशन में या सीए करते वक्त पढ़े हैं। और जो नॉन इंजीनियर है उनको पेपर वन में दिक्कत नहीं आएगा, उनका प्रीलिम्स भी निकल जाएगा, लेकिन उनको अगर फेस यानी कि इंटरव्यू तक पहुंचना है तो यहाँ पे भी अच्छा करना पड़ेगा और जो पेपर टू है वहाँ पे भी अच्छा करना पड़ेगा। एंड अल्टीमेटली इंटरव्यू में जाने के बाद जो कॉमर्स के स्टूडेंट है, जो सीए है, उनके साथ कंपटीशन करना पड़ेगा। तो इसलिए SEBI का एग्ज़ाम बहुत हाई लेवल का इंटेलिजेंस देखता है, प्रीलिम्स में भी, मेंस में भी, इंटरव्यू में भी। तो मुझे आरबीआई के कंपैरिजन में ये एग्ज़ाम थोड़ा डिफ़िकल्ट लगता है, क्योंकि इसके जो सब्जेक्ट है वो हाई लेवल के हैं। और ये उसका सिलेबस है कॉमर्स, अकाउंटेंसी, मैनेजमेंट। तो जो नॉन कॉमर्स स्टूडेंट है उनको ये पूरा करना है, यहाँ पर भी पॉइंट नहीं छोड़ना है। ये सारे यहाँ पर आपको फुल मिल सकते हैं, कॉस्टिंग में भी मिल सकते हैं, कोई नहीं थ्योरी है, कुछ न्यूमेरिकल से अच्छे से पढ़ लीजिए। कंपनी एक्ट के लिए देखो डरने का नहीं, यहाँ पर हमें थोड़ा मगअप करना पड़ेगा, ठीक है। और इकोनॉमिक्स में ये जो पोर्शन है ये थोड़ा इजी है, ये जो पोर्शन है ये डिफ़िकल्ट है, ठीक है। तो दोनों को, ये कॉमर्स वाले को भी ठीक जाएगा, इंजीनियर को भी ठीक जाएगा, लेकिन ये जो पोर्शन है इसके लिए दोनों को भी बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। अगर किसी का एम ए इकोनॉमिक्स हुआ है तो उनको ये जो पोर्शन है ये अच्छा जाएगा, ठीक है। तो ये जो पोर्शन है डिमांड एंड सप्लाई वाला इकोनॉमिक्स का पार्ट ए, वो तो दोनों का भी टेस्ट होने वाला है अच्छी तरीके से, ठीक है। और अभी आज के डेट में हमारा आई ixamBee का हमने सिक्स ईयर कंप्लीट किया है, ठीक है। तो आज के लिए हमने सारे कोर्सेज पे सिक्सटी परसेंट यहाँ पर ऑफ दिया है। अगर आप हमारा SEBI का कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो तो यहाँ पर कॉल करके आप एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन इनको पूछ सकते हैं। Thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.